नमस्कार दोस्तों, आप सबका kanpa education academy में बहुत बहुत स्वागत है। आज हम अपने इस वीडियो में काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक को एनालाइज करने जा रहे हैं और वो हमारा टॉपिक है policy for overseas borrowing. Overseas borrowing कहिए या इसको ecb कहिए। ecb का सिंपल मतलब हो गया external commercial borrowing. ये दोस्तों एक नई पॉलिसी है और अपनी पहली वाली पॉलिसी से इसमें कुछ चेंजेस किए गए हैं। इन चेंजेस को किया किसने है तो आरबीआई ने। आरबीआई इस पॉलिसी में चेंज कर सकती है और इस पॉलिसी को इम्प्लीमेंट करने का काम भी जो है वो आरबीआई के ही पास है। तो हम जानेंगे कि जो पहले के प्रोविज़न थे वो क्या है, जो आज के प्रोविज़न है वो क्या है। उसके अलावा दोस्तों ये जो ecb है इस पर रेगुलेशन बनाना इम्पॉर्टेंट क्यों है, तो देखिए दोस्तों ecb सिर्फ जो हमारे देश के इंडस्ट्रियलिस्ट होते हैं वो सिर्फ इंटरेस्ट कम होने की वजह से ही, बाहर का जो है इंटरेस्ट रेट कम होता है उस वजह से ही सिर्फ लोन लेने के लिए इस्तेमाल नहीं करते। इसके काफ़ी स्ट्रेटेजिक बेनिफिट भी होते हैं। जैसे कि रूपी का अगर डिप्रेसिएशन हो रहा हो तो रूपी के डिप्रेसिएशन को रोकने के लिए भी external commercial borrowing को सिंपल बना दिया जाता है, ताकि जो हमारे देश के इन्वेस्टर्स हैं या फिर यूं कहे जो इंडस्ट्रियलिस्ट या दूसरे जो स्टेक होल्डर्स हैं वो फटाफट फॉरेन से ecb ले यानी बोरोइंग ले और उससे हमारा रूपी का डिप्रेसिएशन रुक जाए। रूपी के डिप्रेसिएशन पे मैंने एक अलग से वीडियो बना रखी है, वो वीडियो आपको आई बटन में मिल जाएगी। तो यहाँ पर दोस्तों ये जो external commercial borrowing है उसके काफ़ी दूसरे स्ट्रेटेजिक बेनिफिट हैं। यहाँ पर देखिए दोस्तों, जब लोन लिया जाता है तो लोन का जब दोबारा रीपेमेंट भी करना होता है हमें, तो यहाँ पर जब दोस्तों रीपेमेंट होगी तो रीपेमेंट के दौरान हमारे देश से पैसा फिर बाहर जाएगा, तो उससे हमारे रूपी का जो स्ट्रेंथ है उस पर फ़र्क पड़ सकता है, तो उससे हमें नुकसान हो सकता है। इसीलिए आरबीआई इस चीज़ को रेगुलेट करने की कोशिश करती है कि जो रिपेमेंट और जो हमारे देश में ecb लेने का प्रोसेस है और जो रिपेमेंट का प्रोसेस है उसमें एक प्रॉपर बैलेंस बना रहा है, जिससे हमारे देश की Economy को नुकसान ना हो। तो यहाँ पर मैंने आपको ऑब्जेक्टिव डिस्कस कर दिया, इसके रिगार्डिंग अथॉरिटी कौन सी है तो आरबीआई है। ये सारी बातें मैंने आपके साथ डिस्कस कर ली। और ये इम्पॉर्टेंट क्यों है, तो ये जो इम्पॉर्टेंट तो इस कारण हो जाता है कि रुपी के डिप्रेसिएशन या स्ट्रेंथ की वैल्यू को बैलेंस करने के लिए, और उसके अलावा जो फॉरेन से लोन मिलने वाला होता है वो काफ़ी सस्ता होता है। तो ये सारे कुछ ऑब्जेक्टिव और फ़ायदे हैं। हम तुरंत पॉलिसी की तरफ जाते हैं और पॉलिसी में क्या क्या चेंज हुआ है उसको फटाफट समझ लेते हैं अपने इस वीडियो में। तो दोस्तों हम यहाँ पर कैसे चलेंगे, तो हमारा आगे चलने का पर्पज़ है कि प्रीवियस वर्सेस न्यू, यानी प्रीवियस यानी पहले वाला क्या प्रोविज़न था और अब वाला क्या प्रोविज़न है। तो इसके अकॉर्डिंग हम यहाँ पर इस फीचर को समझेंगे कि नई पॉलिसी के फीचर्स क्या क्या हैं। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पर जो भी इलिजिबल बोरोवर्स होंगे, अब ये इलिजिबल बोरोवर्स एक्चुअली कौन है, एलिजिबल बोरोवर्स कौन है, तो उसकी यहाँ पर एक अलग से डेफिनेशन दी गई है। जो जो एजेंसीज या एंटिटीज़ जो फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट एक्सेप्ट करती हैं वो सारी की सारी एलिजिबल बोरोवर्स बन सकती हैं। तो यहाँ पर जो नई पॉलिसी है वो कहती है कि जो भी एलिजिबल बोरोवर्स हैं, यानी बोरोवर्स हमारे वो हो गए जो डायरेक्ट एफडीआई जो है वो रिसीव कर सकते हैं, जो एंटिटीज़, उनको यहाँ पर external commercial borrowing का भी राइट है। तो नई पॉलिसी कहती है कि वो 750 मिलियन या इसके इक्विवेलेंट, क्योंकि देखिए दोस्तों यहाँ पर इक्विवेलेंट शब्द का इस्तेमाल इसलिए हुआ है क्योंकि ये अलग करेंसी में भी मिल सकता है, क्योंकि यहाँ पर सिर्फ ये कोई ज़रूरी नहीं है कि जो हमारे देश के कॉरपोरेट या जो एंटिटीज़ हैं वो यूएस से ही जाएं लोन लेने के लिए, वो यूरोपियन यूनियन में भी जा सकते हैं, वो ADB में भी जा सकते हैं और AIIF, इस तरीके से जो और इंस्टीट्यूशंस है फाइनेंस वाले उनमें भी जा सकते हैं वो। इसके अलावा जापान के बैंक, फ्रांस के बैंक या दूसरे देशों के बैंक में भी जा सकते हैं। तो वहाँ पर उनको ज़रूरी नहीं है डॉलर की फॉर्म में वो जो है external commercial borrowing मिलेगी, वो उनको अलग करेंसी में भी मिल सकती है। तो इसीलिए यहाँ पर जो भी एलिजिबल बोरोवर्स हैं वो 750 मिलियन तक लोन ले सकते हैं। यहाँ पर दोस्तों ये जो 750 मिलियन है ये मैक्सिमम बेंचमार्क है। इसका मतलब ये नहीं कि हर एलिजिबल बोरोवर 750 मिलियन डॉलर पैसा लेगा, ये इससे कम हो सकता है, इससे ज़्यादा नहीं हो सकता। और इसके लिए गवर्नमेंट ने रूट तय कर दिया है कि इतना, यानी 750 मिलियन डॉलर तक या इसके इक्विवेलेंट हर फाइनेंशियल ईयर में लिया जा सकता है ऑटोमेटिक रूट के अंडर में। और ऑटोमेटिक रूट का मतलब यहाँ पर हो गया कि विदाउट अप्रूवल, यानी किसी गवर्नमेंट की एजेंसी से अप्रूवल की ज़रूरत नहीं है, इतने तक पैसा जो है कोई भी external commercial borrowing वो बाहर से ले सकती है। यहाँ पर ये जो दोस्तों लिमिट था ये पहले सेक्टर के अकॉर्डिंग था, लेकिन अब इसको यहाँ पर इससे हटा दिया गया है, इसको सेक्टर के इररिस्पेक्टिव बना दिया गया है। पहले ये सेक्टर के रिस्पेक्टिव था, यानी पहले ऑटोमोबाइल सेक्टर हो गया, एनर्जी सेक्टर हो गया, तो इन सब के लिए ना अलग अलग अमाउंट होता था कि आप अलग अलग अमाउंट मार्केट से उठा सकते हो, जो external commercial borrowing से उतना तक ले सकते हो। लेकिन अब ये इसके अकॉर्डिंग कैटेगराइजेशन नहीं होता। अब यहाँ पर सिंपल कर दिया गया है कि जो भी बोरोवर्स हैं वो चाहे किसी भी सेक्टर के हों, वो सब इक्वल हो गए हैं। तो एक तरीके से यहाँ पर अब सेक्टर स्पेसिफिक डेवलपमेंट की बात नहीं होगी, ये इसका ड्रॉबैक बन जाता है। और यहाँ पर अब सारे इन्वेस्टर जो हैं वो इक्वल हो गए। ये एक तरीके से हमारा बन जाता है यहाँ पर लिबरल पॉलिसी का एक रूप, यानी ईज ऑफ डूइंग बिजनेस अब यहाँ पर हो गई है आसान। अब उनको ये सब जानने में, ये सब समझने में ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा कि यहाँ पर जो बिजनेसमैन है उनको कितना लोन बाहर से मिल सकता है, वो सिंपल इस चीज़ को ध्यान रख सकते हैं। तो ये सारी चीज़ें हैं, इससे जो उनका टाइम होगा, अब टाइम में बचत होगी। पहले ये सेक्टर वाइज होता था और भी कई सारे क्राइटेरिया होते थे, लेकिन अब यहाँ पर ये ऐसा नहीं है। और दोस्तों उसके बाद गवर्नमेंट ने ये लिमिटेशन रख दी है कि ये जो होगा ecb का जो कॉस्ट है उसका ये कॉस्ट जो है वो बेंच मार्क से 450 bps यानी एक तरीके से 4.5% तक बढ़ सकता है। इसका मतलब ये हो गया कि 750 मिलियन जो है उसका टोटल कॉस्ट उससे 4.5% तक बढ़ सकता है, उससे ज़्यादा नहीं बढ़ सकता। तो इसकी भी अपनी एक अलग से सिचुएशन होगी जो यहाँ पर हमें उतनी जानने की ज़रूरत है नहीं। तो इसका मतलब ये कि 750 मिलियन डॉलर प्लस 4.5% 750 मिलियन का, तो इतना ये लिया जा सकता है। यहाँ पर एक्चुअली ये 750 मिलियन का 4.5% नहीं है, यहाँ पर ये 750 से नीचे भी हो सकते हैं अलग अलग कॉरपोरेट्स, चाहे वो 500 मिलियन हो सकता है या 600 मिलियन हो सकता है। तो ये जो है 4.5% उन रिस्पेक्टिव अमाउंट्स का होगा, ना कि 750 मिलियन का। तो इसको आप ध्यान रखिएगा। उसके बाद से दोस्तों ये जो है थर्ड वाला नियम, ये मैंने आपको पहले ही समझा दिया है। आइए अब आगे चलते हैं। तो आगे दोस्तों क्या किया गया है, आगे दोस्तों देखिए जो कैटेगराइजेशन होती थी ecb की, वो तीन तरीके से पहले कैटेगराइजेशन की जाती थी। अब दोस्तों उसको दो तरीके से कैटेगराइज करने को निश्चित किया गया है। external commercial borrowing में पहले रूपी डेनोमिनेटेड और फॉरेन करेंसी डेनोमिनेटेड ecb होती थी। फॉरेन करेंसी यानी दूसरे देश की करेंसी में external commercial borrowing हो सकती है, और जो रूपी डेनोमिनेटेड बॉन्ड्स जो होते थे उनको मसाला बॉन्ड कहा जाता है। तो जब मसाला बॉन्ड के थ्रू external commercial borrowing की जाती है तो वो रूपी डेनोमिनेटेड हो गया हमारा, और जब दूसरे देश की करेंसी में जब ecb लिया जाता है तो वो फॉरेन करेंसी डेनोमिनेटेड हो गया यहाँ पर। तो पहले दोस्तों पॉलिसी थी हमारी ये ट्रैक 1, ट्रैक 2, ट्रैक 3। यहाँ पर मैच्योरिटी का टाइम पीरियड अलग होता था और जो नेचर होता था करेंसी उसके बेसिस पे। जैसे ट्रैक 1 में हमारा वो external commercial borrowing आएगा जिसका मिनिमम मैच्योरिटी जो हो वो 3 से 5 साल हो, और यहाँ पर ये जो करेंसी हो वो फॉरेन करेंसी हो। उसके बाद ट्रैक 2 में था फॉरेन करेंसी हो, लेकिन उसका जो मैच्योरिटी पीरियड हो वो 10 साल हो कम से कम, यानी 10 साल कम से कम का मतलब कि 10 साल से ज़्यादा हो सकता है, 10 साल से कम नहीं। और यहाँ पर कम से कम 3 से 5 साल का मतलब कि कम से कम 3 साल हो सकता है या 3 साल से 5 साल हो सकता है, इससे कम नहीं हो सकता। तो इन चीज़ों को यहाँ पर ध्यान देने की ज़रूरत है। यहाँ पर देखिए दोस्तों, ये एक्सटर्नल कॉमर्शियल बोरोइंग किसी कंट्री ने लेके अपने रुपी के डिप्रिसिएशन को रोक लिया, लेकिन बाद में जब उसकी दोबारा पेमेंट करनी होगी तो फिर यहाँ पर जब हमारे देश से जब एक्सटर्नल जो फॉरेन करेंसी है जब हमारे देश से जाएगी तो फिर वो रुपी के स्ट्रेंथ को ख़राब कर सकती है। तो यहाँ पर एक तरीके से जो हम रुपी के स्ट्रेंथ को मजबूत करने के लिए एक्सटर्नल कॉमर्शियल बोरोइंग पर ज़्यादा डिपेंडेंट रहते हैं, वो उतना सही नहीं रहता। इन्हीं सारी चीज़ों को देख के इस तरीके से ट्रैक बना दिया गया था। तो पहले जो कैटेगराइज करने का तरीका होता था वो ट्रैक 1, ट्रैक 2 और ट्रैक 3 होता था। ट्रैक 3 में इंडियन रूपी डेनोमिनेटेड ECB होता था और इसमें मैच्योरिटी पीरियड 3 से 5 साल। ये जो ट्रैक है, कैटेगराइजेशन है, फर्दर भी बढ़ सकता है, ये कोई ज़रूरी नहीं है कि 2 या 3 ट्रैक तक ही लिमिटेड हो। लेकिन अब ये सारा जो सिस्टम है ये अलग कर दिया गया है, इसको ख़त्म कर दिया गया है। अब जो ECB का कैटेगराइजेशन है वो सिर्फ 2 तरीके से कर दिया गया है। एक कर दिया गया है रूपी डेनोमिनेटेड और दूसरा कर दिया गया है फॉरेन करेंसी डेनोमिनेटेड। तो आप इस चीज़ को समझ सकते हैं, रूपी करेंसी डेनोमिनेटेड और फॉरेन करेंसी डेनोमिनेटेड। तो अब यहाँ पर ECB को सिर्फ 2 तरीके से कैटेगराइज किया जाएगा। इससे भी दोस्तों जो बिजनेस में इफिशियंसी होती है वो बढ़ जाएगी, क्योंकि ट्रैक 1, ट्रैक 2 और ट्रैक 3 के लिए अपने सब रूल्स जो होंगे वो अलग अलग होंगे, जो एक तरीके से सब क्लोज होंगे वो अलग अलग होंगे। लेकिन जब यहाँ पर सिंपल ऐसे कर दिया गया तो यहाँ पर अब फॉरेन करेंसी के अंदर ही अलग अलग कैटेगराइजेशन को ख़त्म कर दिया गया है। तो इससे जो होगा एक्सटर्नल कॉमर्शियल बोरोइंग लेने वालों को अब फ़ायदा होगा। अब उनके लिए जो रूल्स होंगे, रूल्स का जो नंबर हो गया, जो लॉ फॉलो करने की संख्या हो गई वो कम हो गई। तो इससे भी ईज ऑफ डूइंग बिजनेस जो होगा अब यहाँ पर काफ़ी सिंपल हो जाएगा एक्सटर्नल कॉमर्शियल बोरोइंग पे जो काम करने वाले हैं। उसके अलावा कुछ और भी रूल है यहाँ पर, और ये दो इम्पॉर्टेंट काफ़ी यहाँ पर रूल हैं। वो ये कह रहे हैं यहाँ पर कि जो मिनिमम मैच्योरिटी पीरियड होना चाहिए वो सारे ECBs के लिए कम से कम 3 साल होना चाहिए, क्योंकि दोस्तों जब दोबारा रिपेमेंट होगी तो उसका हमारी इकोनॉमी पे फ़र्क पड़ेगा, इसीलिए गवर्नमेंट यहाँ पर लंबा टाइम चाहती है। तो कम से कम एक्सटर्नल कॉमर्शियल बोरोइंग उसी केस में ली जा सकेगी जहां 3 साल से ज़्यादा की मैच्योरिटी मिले।
अब ये बात अलग है कि गवर्नमेंट यहाँ पर, गवर्नमेंट का मतलब हो गया यहाँ पर आरबीआई, आरबीआई जो है यहाँ पर कुछ छूट दे सकती है किसी किसी स्पेशल केस में, तो वो गवर्नमेंट के ऊपर है। लेकिन जब तक गवर्नमेंट यहाँ पर कोई स्पेशल छूट नहीं दे रही किसी को, कोई स्पेशल परमिटेड नहीं है कोई बोरोवर, तब तक उसको इस पॉलिसी का पालन करना होगा, उसको इस रूल का पालन करना होगा कि जहाँ भी मैच्योरिटी 3 साल से कम मिल रही है वो वहाँ से कर्जा नहीं ले सकता। तो ये एक चीज़ इसमें ऐड कर दी गई है। उसके बाद से दोस्तों जो हमारा नया फ्रेमवर्क है ईसीबी का, वो ये कहता है कि जो ये नए नए हमारे देश के जो एजेंसीज हैं इनको भी अपना काम करना है, इनको भी अपना अधिकार है कि जो इनका काम करने का कॉस्ट है उसको वो कम करे। जब हमारे देश में इंटरेस्ट रेट सस्ता नहीं मिल रहा तो यहाँ पर ज़रूरी है कि ये दूसरे देश की बैंकों पर डिपेंडेंट होकर अपना काम को फटाफट करे। तो यहाँ पर इनको भी अलाउ कर दिया गया है। पोर्ट ट्रस्ट जो SEZ है उनको, उसके अलावा सिडबी और इस तरीके की जो ये फर्दर एजेंसीज हैं इनको भी अब बाहर से लोन लेने के लिए अलाउ कर दिया गया है, ये भी अब बाहर से बोरो कर सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों इस पॉलिसी में एक नेगेटिव लिस्ट भी बनाई गई है। नेगेटिव लिस्ट में उनको डाल दिया गया है जो बाहर से लोन नहीं ले सकते, यानी बोरोइंग नहीं कर सकते। तो उसमें इंक्लूड कर दिया गया है रियल इस्टेट एक्टिविटीज़ को। जो भी रियल इस्टेट में काम करने वाला है वो ईसीबी हमारे देश में नहीं ले सकता। उसके बाद से जो कैपिटल मार्केट में इन्वेस्ट करने के लिए जो आएगा उसको अपने खुद के पैसे इन्वेस्ट करने होंगे या अपने देश के बैंक से लोन लेकर इन्वेस्ट करना होगा, वो ईसीबी के लिए नहीं जाएगा। उसके बाद से इक्विटी इन्वेस्टमेंट के लिए भी, यानी उसको किसी कंपनी में अगर शेयर खरीदना है ऑनरशिप के लिए तो उसको वो जो पैसे लगाने होंगे अपनी तरफ से लगाने होंगे, उसके खुद के पैसे होने चाहिए। वो यहाँ पर external commercial borrowing के लिए उसको इजाज़त नहीं मिलेगी। यहाँ पर इसके अलावा दोस्तों जो वर्किंग कैपिटल पर्पज़ है, वर्किंग कैपिटल होता है एक हमारा फिक्स्ड कैपिटल होता है। फिक्स्ड कैपिटल में हमारी बिल्डिंग्स, मशीन्स वो आ जाती हैं जिनका इस्तेमाल जो होता है वो पूरी तरीके से नहीं होता, वो प्रोडक्शन के बाद भी बची रहती हैं। तो जैसे हमने मशीन से कपड़ा बना लिया तो ये हमारा हो गया फिक्स्ड कैपिटल मशीन। बिल्डिंग हमारी ज्यों के त्यों बनी रहेगी, कितना भी हम कपड़ा बना ले उस कंपनी में। लेकिन जो वर्किंग कैपिटल होता है वो सामान बनने के ही साथ ख़त्म हो जाता है। तो वर्किंग कैपिटल में हमारा आ जाता है एक तरीके से रॉ मटेरियल और दूसरी जो चीज़ें होती हैं इस्तेमाल होने के लिए वो। तो वर्किंग रॉ मटेरियल हमारे एक वर्किंग कैपिटल है। तो जो वर्किंग कैपिटल का पर्पज़ होता है उसके लिए external commercial borrowing का इस्तेमाल नहीं होगा। यहाँ पर सिंपल मतलब ये है कि कोई चीज़ बस एक तरीके से जो इसका पर्पज़ होगा वो सिर्फ एसेट क्रिएशन के लिए होगा। ईसीबी का पर्पज़ सिर्फ एसेट क्रिएशन के लिए है, इसका पर्पज़ जो है वर्किंग कैपिटल या किसी और चीज़ में लगाने के लिए नहीं है। यानी एक तरीके से इसका जो इन्वेस्टमेंट होगा वो ऐसी जगह होगा जिससे देश की इकोनॉमी में ग्रोथ हो, वो किसी सब्सिडी या किसी और तरीके से खर्च करने को यहाँ पर मनाही की गई है। जो वर्किंग कैपिटल पर्पज़ है दोस्तों, यहाँ पर फॉरेन इक्विटी होल्डर जो है वो वर्किंग कैपिटल के लिए ईसीबी ले सकता है, क्योंकि दोस्तों अगर वो ऐसा करता है तो यहाँ पर जो बर्डन पड़ेगा वो फॉरेन इक्विटी होल्डर पर पड़ेगा, वो हमारे देश के किसी नागरिक पे नहीं पड़ेगा, यानी इनडायरेक्टली हमारे देश की गवर्नमेंट पे या आरबीआई पे नहीं पड़ेगा। इसीलिए वर्किंग कैपिटल पर्पज़ के लिए अगर वो व्यक्ति हमारे देश का है तब तो वो ईसीबी नहीं ले सकता, क्योंकि उसकी रिपेमेंट जो होगी वो करनी होगी गवर्नमेंट को ही, और एक तरीके से गवर्नमेंट को ही, क्योंकि वो अपने देश में रुपी में कमाएगा वो, और बाद में जब वो उसको पे करना चाहेगा तो जब ये रुपी जाएगा तो आरबीआई को तो फिर फॉरेन करेंसी में ही देना होगा। तो इसीलिए यहाँ पर आरबीआई ध्यान रखती है कि ऐसे लोगों को ईसीबी लेने से रोका जाए जो उसका इन्वेस्टमेंट वर्किंग कैपिटल के लिए करते हैं, यानी फिक्स्ड कैपिटल के लिए जो नहीं करते उनको रोकती है यहाँ पर आरबीआई। लेकिन अगर वो बंदा हमारे देश का ना होके फॉरेन का हुआ तो फॉरेन वाला बंदा वो कर सकता है, क्योंकि उस पर आरबीआई का उतना ज़्यादा कंट्रोल नहीं है। अगर वो लाइबिलिटी क्रिएट भी करता है तो वो उसके देश की गवर्नमेंट उसको भरेगी, यहाँ पर आरबीआई की जिम्मेदारी नहीं बनती। आरबीआई को ये नहीं कह सकता कि मैं रुपये में आपको पैसा दे रहा हूँ, आप इसको कन्वर्ट कर लीजिए, मैंने ये ईसीबी के थ्रू इसको कमाया है, ऐसा उस केस में नहीं होगा। तो यहाँ पर ये चीज़ जो है फ़ायदे का काम कर रही है, इसीलिए यहाँ पर आरबीआई ने फॉरेन इक्विटी होल्डर को छोड़ दिया है, लेकिन जो हमारे देश के नागरिक हैं उन पर अपना कंट्रोल जमाए रखा है। उसके अलावा repayment of rupee loans for except foreign equity holder, तो यहाँ पर रिपेमेंट ऑफ रूपी लोन का जो रिपेमेंट होगा उसके लिए भी ईसीबी लेने की ज़रूरत नहीं है। यानी एक तरीके से बाहर से तुम पैसा ला रहे हो देश में और उसके बाद से रूपी में उसको दोबारा बाहर भेज रहे हो, तो इस चीज़ की भी परमिशन ईसीबी में नहीं दिया गया है, जिससे हमारे देश की इकोनॉमी की स्टेबिलिटी को खतरा ना हो। तो एक तरीके से ये पॉलिसी बनाई गई है external commercial borrowing के जो डीमेरिट्स होते हैं उनको काउंटर करने के लिए और जो उसके मेरिट्स होते हैं उसको ज़्यादा से ज़्यादा यूटिलाइज करने के लिए, उससे ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदा लेने के लिए। तो दोस्तों अब ये है हमारी इस वीडियो का एंड। I hope आपको ये लेक्चर अच्छा लगा होगा। इसे फटाफट लाइक कीजिए और साथ ही साथ अपने दोस्तों में शेयर कीजिए, और अगर आप हमें कोई अपना फीडबैक देना चाहते हैं तो वो भी दीजिए, हमें आपके फीडबैक की काफ़ी ज़्यादा ज़रूरत है। Thanks to all of you for watching this video.